Reliability of test में या रिलायबिलिटी ऑफ इंस्ट्रूमेंट में दूसरी तरह का एविडेंस ऑफ रिलायबिलिटी जो हम कलेक्ट करते हैं वो पैरेलल फॉर्म है। आपने टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी के अंदर देखा कि उस पर क्रिटिसिज्म ये है कि जो एक्सपोजर इफेक्ट होता है, यानी एक ही टेस्ट दूसरी दफ़ा जब आप देते हैं तो टेस्ट का एक्सपोजर टेस्ट क्योंकि आप दूसरी दफ़ा देख रहे होते हैं तो उससे स्कोर्स इफेक्ट होते हैं। उसका हल एक हमने ये निकाला कि अब हम एक टेस्ट दो दफ़ा नहीं देंगे बल्कि सेम टेस्ट के दो फॉर्म्स बना लेंगे, फॉर्म ए और फॉर्म बी। टेस्ट एक ही है, उस टेस्ट के दो वर्जन बना दिए। वर्जन बनाने का क्या मतलब है कि पहले टेस्ट में सवाल नंबर एक था, फ़र्ज़ कर लीजिए कि I like playing cricket, तो मैं जब दूसरा फॉर्म इसका बनाऊंगा इसी टेस्ट की दूसरी शक्ल, तो मैं इस फिक्रे के वर्ड्स बदल दूंगा। I like playing cricket की बजाय मैं कहूँगा I enjoy cricket playing cricket. तो मैंने उसके अल्फाज को तब्दील कर दिया, उसका मतलब वही रहा। इस तरह से जितने सवाल मेरे टेस्ट में थे उन तमाम सवालात को मैंने रीवर्ड कर दिया और उनकी तरतीब को भी बदल सकता हूँ। यानी पहले सवाल नंबर एक था I I like playing cricket, तो दूसरे फॉर्म में जब मैं इसका दूसरा वर्जन बनाऊं तो इसको नंबर वन पे ना रखूं, इस सवाल को पाँचवें नंबर पे रख दूं और इसके वर्ड्स भी बदल दूं। तो मैंने असल में एक ही टेस्ट के दो वर्जन बना लिए। इन दो वर्जन्स को हम कहते हैं कि ये पैरेलल फॉर्म है, ये एक जैसे टेस्ट हैं, सिर्फ फ़र्क ये है कि इसके अंदर वर्डिंग फ़र्क हो जाती है और सवालों की तरतीब बदल जाती है। अब हमारी एजम्पशन ये है कि अगर मैं पहला टेस्ट किसी को दूं सॉल्व करने के लिए तो उस पर जो वो जवाब देगा, दूसरा भी क्योंकि असल में वही सवालात हैं तो उसके जवाब वही रहने चाहिए जो उसने पहली दफ़ा दिए थे, अगर मेरा टेस्ट जो है वो ठीक है तो। अब मैं ये दोनों फॉर्म एग्जीक्यूट करता हूँ, एक बंदे को ये दोनों फॉर्म देता हूँ कि वो इनको सॉल्व करे और फिर पहले फॉर्म पे उसके स्कोर की एवरेज ले लेता हूँ और दूसरे फॉर्म पे उसके स्कोर की एवरेज ले लेता हूँ। और अगर ये हाईली कोरिलेटेड है आपस में तो मैं इससे ये इन्फर करता हूँ कि मेरे दोनों फॉर्म जो हैं वो एक ही जैसे हैं और इसके ऊपर लोगों का जो स्कोर सेम आने का मतलब स्टेबिलिटी ऑफ मेजर्स मौजूद है इसके अंदर। अब आप देखिए कि इसके अंदर दो सिमिलर फॉर्म हैं जिनमें सवालात में क्या फ़र्क था, सिर्फ और सिर्फ वर्डिंग का फ़र्क था, ऑर्डर ऑफ क्वेश्चंस का फ़र्क था।
प्रेजेंटेशन का फ़र्क था, अदरवाइज़ ये एक ही थे और इसलिए इनको मैं पैरेलल पैरेलल फॉर्म कह देता हूँ। इसके ज़रिए से असल में जो चांस एरर एरर वेरिएबिलिटी है वो कंट्रोल हो जाती है। मसलन हो सकता है कि अगर मेरी स्टेटमेंट्स वाज़ेह थी पहले वाली भी और दूसरे वाली भी, तो दोनों पे जवाब ठीक आ जाना चाहिए। वही ठीक से मेरी मुराद है सेम जवाब एक इंडिविजुअल को दोनों दफ़ा देना चाहिए। सो इस तरीके से हम उसकी रिलायबिलिटी को मेजर करते हैं। तरीका देखिए फिर वही है, पहले फॉर्म पे आपका स्कोर टोटल, दूसरी दफ़ा पैरेलल फॉर्म जो दिया उस पर दोनों फॉर्म इकट्ठे दिए थे, दोनों पे आपके स्कोर एवरेज स्कोर निकाल लिए, उनके दरमियान कोरिलेशन वर्कआउट किया, अगर वो कोरिलेशन हाई है तो पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी का एविडेंस आपको मिल जाता है। अब देखिए पहले मैंने फॉर्म वन दिया, उसके बाद दूसरा फॉर्म टू दिया, दोनों पे आपका स्कोर अगर सेम आ जाता है तो मैं कहूँगा कि मेरे फॉर्म जो है ये इक्विवेलेंट है या ये पैरेलल है या ये अल्टरनेट है एक दूसरे का, और इससे इक्विवेलेंस मेजर हो जाती है दोनों फॉर्म की। और in return in turn lastly finally मैं इससे भी स्टेबिलिटी का अंदाज़ा लगाता हूँ अपने सवालात की स्टेबिलिटी का। इस पे जो लोग ज़्यादातर क्रिटिसिज्म करते हैं वो ये कहते हैं कि पैरेललिज्म का जो क्लेम है ये इटसेल्फ बड़ा डूबियस है, ये बड़ा अजीब सा है कि आप भले ही सेम सवालात सिर्फ वर्ड बदल के लिखते हैं, फिर भी ये क्लेम करना कि ये दोनों फॉर्म पैरेलल हैं, पैरेललिज्म का ट्रू कॉन्सेप्ट जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता। आप फॉर्म्स में किसी तरह की वेरिएशन ले आते हैं तो वो वेरिएशन अपने असरात जो है वो रखती है। लेकिन इस क्रिटिसिज्म को भले ही ज़हन में रखा जाए, लेकिन more or less largely speaking जब दो सेम फॉर्म दो शक्ल में बनाया जाए और उसके ऊपर लोगों के रिस्पॉन्सेज में जो है वो सिमिलैरिटी हो, एक जैसे हो, कोरिलेशन हो, तो हम कहते हैं कि इस, इस मेजर में स्टेबिलिटी मौजूद है, ये दोनों इक्वल मेजर्स थे। सो इसको जब हम ये वाला एविडेंस कलेक्ट करते हैं तो हम कहते हैं कि हमारा टेस्ट जो है वो इक्विवेलेंस जो है उसके अंदर पाई जाती है।